हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम कंस्ट्रक्शन ऑफ BusSystem देखेंगे। तो ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। यहाँ पे मेरे पास एक क्वेश्चन आया था कि construct a bus system using tri state buffer for two registers having four bit each. मतलब हमें क-, अ, BusSystem कंस्ट्रक्ट करना है लेकिन tri-state buffer का यूज़ करके करना है, जिसमें दो रजिस्टर्स होंगे और हर एक रजिस्टर की कैपेसिटी होगी फोर बिट की। इसका एक neat and clean diagram draw करना है और उसको एक्सप्लेन करना है। तो सबसे पहले तो हम tri-state buffer देख लेते हैं। जो BusSystem होता है वो या तो हम multiplexer की हेल्प से कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं या फिर three state buffer gate. Three state gate को ही हम tri-state buffer बोलते हैं। अब नाम से ही समझ में आ रहा है थ्री स्टेट GATE मतलब जिस ऐसा GATE जिसकी तीन स्टेट होंगी। अब नॉर्मली जो GATE होता है डिजिटल सर्किट में उसकी दो स्टेट होती हैं, लेकिन थ्री स्टेट GATE में तीन स्टेट होंगी। दो स्टेट कौन सी होती है? जीरो या वन। ठीक है। अब जो तीसरी स्टेट है वो होती है हाई इंपीडेंस स्टेट बोलते हैं। High impedance state open circuit की तरह बिहेव करता है, जिसका मतलब ये होता है कि आउटपुट जो है वो डिस्कनेक्टेड है और उसका कोई भी लॉजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है। ठीक है, मतलब उसका आउटपुट पर कोई असर नहीं हो रहा है। थ्री स्टेट्स GATE जो होते हैं इनका यूज़ हमें एंड GATE बनाने में, नैंड GATE बनाने में या बफर GATE बनाने में होता है। बफर GATE का यूज़ ही हम करते हैं BusSystem को कंस्ट्रक्ट करने में। ये एक, अ, डायग्राम है जो कि मैंने मॉरिस मैनो से लिया है। ये ग्राफिकल सिंबल है थ्री स्टेट buffer का। यहाँ पर या तो हमें नॉर्मल इनपुट है वो एज ए आउटपुट मिल जाएगा या फिर जो कंट्रोल इनपुट है उससे वो हाई इंपीडेंस में चला जाएगा। तो कंट्रोल इनपुट पर डिपेंड करता है, कंट्रोल इनपुट की वैल्यू पर डिपेंड करता है कि हमें नॉर्मल इनपुट मिलने वाला है या फिर हमारा जो GATE है वो हाई इंपीडेंस में जाने वाला है। अगर कंट्रोल इनपुट की वैल्यू वन है तो जो आउटपुट है वो नॉर्मल आउटपुट होने वाला है, और अगर कंट्रोल इनपुट की वैल्यू ज़ीरो है तो हमारा जो GATE है वो हाई इंपीडेंस में चला जाएगा। तो हमें तीन स्टेट्स मिल सकती हैं। नॉर्मल इनपुट अगर ज़ीरो है तो ज़ीरो मिलेगा, नॉर्मल इनपुट अगर वन है तो वन मिलेगा, लेकिन अगर कंट्रोल इनपुट ही ज़ीरो है तो फिर हमें हाई इंपीडेंस स्टेट मिलेगी। तो नॉर्मल, अ, और कंट्रोल दोनों तरीके के इनपुट हमारे पास थ्री स्टेट buffer में होते हैं। कंट्रोल इनपुट डिटरमाइन करता है आउटपुट स्टेट की, और जब कंट्रोल इनपुट वन होता है तो आउटपुट जो है वो, अ, GATE की नॉर्मल कन्वेंशनल बफर की तरह काम करता है। कन्वेंशनल बफर मतलब कि जो इनपुट पे वही आउटपुट पे आ रहा है। अगर आपने जो इनपुट पे दिया है वही आउटपुट पे रिसीव हो रहा है तो इसको हम बोलते हैं नॉर्मल बफर। नॉर्मल बफर को हम ये समझ सकते हैं कि ये एक वन बिट रजिस्टर की तरह होता है, और अगर कंट्रोल इनपुट हमारा ज़ीरो है तो आउटपुट जो होता है वो डिसेबल हो जाता है और आपका जो GATE है वो हाई इंपीडेंस स्टेट में चला जाता है। अब आपकी जो नॉर्मल इनपुट है वो कुछ भी हो, आपका जो GATE है वो तो हाई इंपीडेंस में चला गया। हाई इंपीडेंस जो होता है वो एक स्पेशल फीचर होता है थ्री स्टेट GATE का, और जो नॉर्मल गेट्स में अवेलेबल नहीं होता। और इसी फीचर की वजह से हम बहुत सारे थ्री स्टेट गेट्स को यूज़ कर सकते हैं, उनको कनेक्ट कर सकते हैं वायर के थ्रू, जिससे हम कॉमन बस बना सकते हैं। और जो हम कॉमन बस बनाएंगे तो हमारे पास जो लोड है उसका कोई डेंजर नहीं होता है, है ना, उसका कोई खतरा नहीं होता है। तो ये एक डायग्राम दिया है जिसमें हमने बस लाइन बनाई है एक बिट, है ना, bus line for bit zero, मतलब एक बिट की बस लाइन बनाई है। यहाँ A zero B zero C zero जो है ये चार रजिस्टर हैं, फोर डिफरेंट रजिस्टर हैं। फोर डिफरेंट रजिस्टर से फोर GATE में आउटपुट आ रहा है और ये जो डिकोडर है ये सिलेक्ट कर रहा है कि किस रजिस्टर का आउटपुट अब हमें बस लाइन पर दिखेगा। ठीक है, तो जब ये डिकोडर है, डिकोडर में आप देखिए कि ई इनेबल लाइन है जो कि कंट्रोल को या तो डिसेबल कर रही है या इनेबल कर रही है। ठीक है, अगर ई की वैल्यू वन है तो ये इनेबल हो जाएगा कंट्रोल, और ई की वैल्यू ज़ीरो है तो ये आपका जो नॉर्मल इनपुट है वो दिखाई देगा। सिलेक्शन लाइन एस जीरो और एस वन है, उससे आप एस जीरो एस वन आपकी दो सिलेक्शन लाइन है क्योंकि आपको चार में से सिलेक्ट करना है, है ना। तो two to the power two मतलब कि फोर, फोर में से आपको अगर सिलेक्ट करना है तो दो सिलेक्शन लाइन आपको लगेंगी। तो ई की वैल्यू जब वन होगी तभी ये चीज़ें वर्क करेंगी। ई की वैल्यू अगर ज़ीरो होगी तो कंट्रोल लाइन आपकी ज़ीरो हो जाएगी और ये सारे के सारे बफर आपके हाई इम्पीडेंस में चले जाएंगे। एस जीरो एस वन में आपको डिपेंड करेगा कि इन दोनों की बाइनरी वैल्यूज़ क्या हैं। ज़ीरो ज़ीरो है तो ज़ीरो सिलेक्ट होगा और ए ज़ीरो का आउटपुट आपको बस में मिलेगा। ज़ीरो वन है तो वन सिलेक्ट होगा और बी ज़ीरो का आउटपुट आपको बस पे मिलेगा। वन ज़ीरो है तो टू आपका सिलेक्ट होगा और आपका आउटपुट में सी ज़ीरो का आउटपुट मिलेगा, और वन वन है तो डी ज़ीरो आपको आउटपुट में मिलेगा। तो ये चारों रजिस्टर की पहली पहली बिट आप मान के चल सकते हैं। इसी डायग्राम को हमने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। तो जो आउटपुट है फोर बफर का वो एक दूसरे से कनेक्ट है सिंगल बस लाइन के लिए। कंट्रोल इनपुट जो बफर के हैं वो डिटरमाइन कर रहे हैं चार नॉर्मल इनपुट को जो कि बस लाइन से कम्युनिकेट हो रहा है। आपका एक से ज़्यादा बफर एक टाइम में एक्टिव स्टेट पर नहीं हो सकता है। जो कनेक्टेड बफर है वो कंट्रोल हो रहे हैं ताकि केवल एक tri-state buffer में से कोई एक लाइन को, बस लाइन को एक्सेस कर पाए और बाकी सारे हाई इम्पीडेंस स्टेट में रहें। डिकोडर आपका यूज़ हो रहा है कंट्रोल करने के लिए, एक्टिव इनपुट को कंट्रोल करने के लिए। ठीक है, जब इनेबल की वैल्यू आपकी डिकोडर की ज़ीरो होगी तो सारे के सारे आउटपुट ज़ीरो हो जाएंगे और आपकी लाइंस जो है वो हाई इम्पीडेंस में चली जाएंगी। जब इनेबल की वैल्यू वन होगी तो आपके चारों आउटपुट में से कोई एक आउटपुट आपका एक्टिव रहेगा और वो डिपेंड करेगा आपकी सिलेक्शन लाइन की बाइनरी बाइनरी वैल्यूज़ में, एस जीरो एस वन की बाइनरी वैल्यू में। इसी तरीके से आपको एक्सप्लेन करना है। तो ये जो क्वेश्चन था उसका मैंने यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करा है। Construct a bus system using tri state buffer for two register. पहले चार रजिस्टर थे, अब दो रजिस्टर के लिए हमें करना है। हैविंग फोर बिट ईच, हर एक रजिस्टर में चार बिट है। Draw a neat and clean diagram to explain the process. तो नीट एंड क्लीन डायग्राम आप इससे ड्रॉ कर लेना, ये उतना नीट एंड क्लीन नहीं है। यहाँ पे मैंने दो रजिस्टर लिए हैं, register A register B. Register A चार बिट का लिया, रजिस्टर बी चार बिट का लिया।
अब देखिए, पहले जो बफर में चार लाइंस आ रही थी, चार बफर बन रहे थे, अब दो ही आएंगे क्योंकि हमारे दो रजिस्टर हैं। पहले A zero, B zero, C zero, D zero, मतलब चार रजिस्टर के लिए बनाया गया था, ये दो रजिस्टर के लिए बनाया है, इसलिए A zero B zero, A one B one, A two B two, A three, ये चार बिट के लिए बनाया गया है। वो एक बिट को बता बता रहा था, है ना, चारों रजिस्टर की एक बिट के लिए। तो bus line, bus for bit zero, bus for bit one, bus for bit two, bus for bit three, चारों बिट के लिए ये बनाया गया है। सिलेक्शन लाइन में देखिए, आप जब डिकोडर देख रहे हैं एक स्क्वायर टाइप का, रेक्टेंगल टाइप का, तो वहाँ पे मैंने ई लिया है इनेबल के लिए डिकोडर को और एस ज़ीरो लिया है, क्योंकि अब हमारे पास दो ही बिट हैं, ए ज़ीरो या बी ज़ीरो, दो ही रजिस्टर हैं, तो हमें दो में से चूज़ करना है। तो दो में से चूज़ करने के लिए हमें सिलेक्शन लाइन केवल एक ही लगेगी। अगर हमें चार डिफरेंट हो, तीन होते या चार होते तो हमें दो सिलेक्शन लाइंस लगती। तो या तो ज़ीरो होगा तो ए ज़ीरो सिलेक्ट हो जाएगा, वन होगा तो बी ज़ीरो सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और अगर ई की वैल्यू ज़ीरो रहेगी तो आपका ई की वैल्यू अगर आपकी ज़ीरो रहेगी तो हाई इम्पीडेंस में, तो आपका नॉर्मल हाई इम्पीडेंस में चला जाएगा, वन रहेगी तो नॉर्मली जो आपका आउटपुट आ रहा है वो आएगा। इसी तरीके से चार डिकोडर मैंने बनाए हर एक बिट के लिए। तो इसको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं इजीली, जैसे हमने प्रीवियस को एक्सप्लेन करा था। इस ये डायग्राम है आपका, इसको आप अच्छे से ड्रॉ कर सकते हैं। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें चैनल को।